Hello friends, मैं हूं नेहा, Magical Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेके आई हूं आप सभी के लिए स्ट्रीट स्टाइल मोमोज़ की रेसिपी। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मोमोज़ के लिए आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हम 1 कप मैदा ले लेंगे और इसमें हम हाफ टी स्पून नमक डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर आटा लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें 2 टेबलस्पून तेल डाल देंगे और इसे अच्छे से हम फिर से 2 मिनट के लिए डो को तैयार कर लेंगे। अब हम इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि आटा हमारी अच्छे से सेट हो जाए। जब तक हमारी आटा सेट हो रही है तब तक हम मोमोज़ के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो स्टफिंग के लिए हमने यहाँ पर लिया है 1 कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, आधा कप बारीक कटा हुआ गाजर, आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज, 2 टेबलस्पून कैप्सिकम बारीक कटा हुआ, 2 टेबलस्पून बारीक कटा हुआ बीन्स। अब इसमें हम 1 टेबलस्पून नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे हम 5 मिनट के लिए ढक कर रहने देंगे। 5 मिनट हो चुका है। अब हम एक कपड़ा ले लेंगे और इसमें हम सब्जियों को डाल देंगे और इसे हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। देखिए इसमें से कितना सारा पानी निकल रहा है। इसे हमें ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, इसका एक्स्ट्रा पानी को ही निकालना है बस। ज़्यादा निचोड़ने से मोमोज़ बहुत ही ड्राई लगेगा और अगर मोमोज़ में ज़्यादा पानी रह जाएगा तो मोमोज़ स्टफिंग के टाइम में या फिर स्टीमिंग के टाइम में बहुत ही प्रॉब्लम होता है, फट भी सकता है मोमोज़। तो इसलिए आपको सारा पानी नहीं निकालना है, बस हल्का सा इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसे ही निकाल लेना है।
तो देखिए हमने यहाँ पर इसे निचोड़ लिया है। अब हम सब्जियों में 1 टेबलस्पून बारीक कटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे। साथ ही हम 1 चुटकी नमक डाल देंगे, क्योंकि हमने पहले ही नमक डाला है तो इसलिए आप नमक ध्यान से डालिएगा। हाफ टी स्पून चीनी डाल देंगे, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और 1 टीस्पून ऑयल या बटर डाल देंगे और 1 टेबलस्पून सोया सॉस डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए स्टफिंग हमारी तैयार है। इधर आटा को रेस्ट करते हुए 10 से 15 मिनट हो चुका है। अब हम इसमें से छोटे छोटे लोई काट लेंगे। इसमें से हम एक लोई ले लेंगे और इसे हम पहले सूखा मैदा में कोट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से पतला पतला पूरी जैसा बेल कर तैयार कर लेंगे। अगर ये चिपकने लगे तो आप इसे फिर से सूखा मैदा में कोट कर लीजिए और इसका पतला पतला पूरी जैसा बेल कर तैयार कर लीजिए। तो इस तरीके से हम सारे पूरी को बेल लेंगे। अब इसके बाद हम इसका स्टफिंग करेंगे। अब हम एक पूरी ले लेंगे और इसमें हम स्टफिंग डाल देंगे। अब हम इसको शेप देंगे। तो हम जैसे साड़ी में प्लीट्स करते हैं तो सेम इसी तरीके से हमें साड़ी के प्लीट्स की तरह प्लीट्स करते जाना है और बाद में जो लास्ट में एंड बचता है उसको हमें चिपका देना है। अगर आपको प्लीट्स करने में या फिर चिपकाने में दिक्कत हो रही है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और इसे चिपका दीजिए।
अब हम आपको दूसरे तरीके की मोमोज़ की शेप बनाकर दिखा देते हैं। तो आपको सेम प्लीट्स करते जाना है और आधे में ही प्लीट्स करना है और आधा जो बच जाएगा उसे हम इसे इस तरीके से चिपका देंगे। तो ये हो गया हमारा और एक डिज़ाइन का momo. और एक तरीके के शेप के मोमोज़ बनाकर दिखाते हैं। आपको जो आसान लगे आप उसी तरीके से बना सकते हैं। तो सेम प्लेट्स करते जाना है और लास्ट में एंड्स को जोड़ देना है पोटली की तरह और इसे हल्का सा प्रेस कर देना है। तो आपको जो भी शेप अच्छा लगे या फिर आपको आसान लगे वो उस तरीके से आप शेप दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 2-3 तरीके के शेप आपको दिखा दिया है। तो देखिए हमने यहाँ पर सारे मोमोज़ को फिल कर लिया है। अब हम मोमोज़ को स्टीम कर लेंगे। तो एक कढ़ाई में हम पानी डाल देंगे और एक जाली वाला थाली ले लेंगे और इसमें हम ऑयल को ब्रश कर लेंगे ताकि हमारी जो मोमोज़ है चिपके ना। पानी जब उबलने लगे तब हम इसमें मोमोज़ को रख देंगे। कुछ गैप में रखेंगे इसको ताकि आपस में ये चिपक ना जाए। अब हम इसे ढककर 10 से 15 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे स्टीम करेंगे। तो देखिए 15 मिनट बाद हमारी मोमोज़ बिल्कुल तैयार है। सेम इसी तरीके से हम बाकी मोमोज़ को भी स्टीम कर लेंगे। मैंने इसे वेजिस के साथ बनाया है, आप इसे पनीर के साथ बना सकते हैं, सोयाबीन के साथ बना सकते हैं या फिर चिकन के साथ भी बना सकते हैं। इस तरह से आप अपने मनपसंद मोमोज़ घर पे ही आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए हमारी मोमोज़ बनकर तैयार है, एकदम ट्रांसपेरेंट है। इसे मैंने रेड चिली सॉस और मेयोनीज़ के साथ सर्व किया है। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच जाए। तो चलिए मिलते हैं कोई नई रेसिपी के साथ। Thank you.